चूंकि हमारे साथ Alakh Pandey साहब यहाँ पर मौजूद हैं जो कि संस्थापक है PhysicsWallah के, आपसे पूरी बात समझना चाहते हैं। देखिए, मेरे पास एनटीए का पूरा जवाब भी है और ऐसा नहीं है उनके पास हर बात का जवाब है। वो कहते हैं कि आप पूछ रहे हैं सड़सठ बच्चों को फुल मार्क्स कैसे आए, वो बताते हैं चौवालीस बच्चे ऐसे थे इस सड़सठ में से जिनको फिजिक्स के क्वेश्चन का ग्रेस मार्क्स सबको मिल गया और इसीलिए उन चौवालीस बच्चों को सात सौ सोलह आए थे, लेकिन फुल मार्क्स हो गया क्योंकि ग्रेस मार्क्स मिल गया। बाकी के तेरह बच्चों के बारे में वो ये कहते हैं, सो छह बच्चे माफ कीजिएगा, कि उनको account of compensatory marks for loss of time, जो भी वजह रही, तकनीकी खराबी कुछ रहा, उसकी वजह से उनको फुल मार्क्स मिले। तो सड़सठ बच्चे जो फुल मार्क्स पाए हैं उस पर तो उनका ये एक्सप्लेनेशन जो दिया गया है, क्या आप इससे सहमत हैं?
नहीं, बिल्कुल सहमत नहीं है। पहली बात यह है कि छह बच्चों को आपने सात सौ बीस में से सात सौ बीस नंबर जो दिया है, मैं उसी पर रुक जाता हूं, ऑफिशियल नंबर पे जो ये खुद से मान रहे हैं।
ठीक है,
और ये क्लैरिफिकेशन एनटीए ने रिजल्ट डिक्लेरेशन के टाइम नहीं दिया है।
हाँ।
नीट हमेशा से होता आ रहा है, नीट में आज तक ग्रेस नंबर का कोई प्रावधान नहीं था।
हाँ।
अब पता नहीं कब से ये ग्रेस देते आ रहे हैं। इस वर्ष ऐसा हुआ कुछ बच्चों के सात सौ उन्नीस और सात सौ अठारह नंबर आए।
हाँ।
जब हम लोग ने सवाल उठाया कि सात सौ उन्नीस नंबर मैथमेटिकली पॉसिबल नहीं है, तब इन्होंने ट्वीट करके बताया कि हाँ ऐसा हुआ है, इस बार ग्रेस नंबर दिए हैं, नॉर्मलाइजेशन का कॉन्सेप्ट है, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का दो हज़ार अठारह का फैसला है और हमने सात सौ उन्नीस और सात सौ अठारह दिए हैं, पर यह नहीं बताया कि सात सौ बीस दिए हैं। जब हम लोगों ने उनकी टॉप हंड्रेड की लिस्ट देखी और देखा छह बच्चों को एक ही सेंटर से सात सौ बीस से सात सौ बीस मिले हैं।
बहादुरगढ़, वो लिस्ट भी हमारे पास है। बहादुरगढ़ के ये बच्चे हैं, आपको बता दें। और ये जो बहादुरगढ़ हरियाणा के बच्चे हैं, मैं उन बच्चों का नाम नहीं लेना चाहती क्योंकि देखिए कई तरह की बातें हैं और आरोप हैं अभी ये बताते हुए कि अगर धांधली के आरोप में ये तमाम बच्चे सामने आ रहे हैं, अपने न्याय की लड़ाई लड़ रहे हैं, तो शुरू का नंबर्स है two three zero seven zero one zero one और उसके बाद से जो आखिरी के तीन नंबर्स है रोल नंबर के, वो उनके अलग है। इसको हम उनके नाम नहीं दिखाना चाहते हैं, तो अगर ये नाम वाला बोर्ड है इसको हटा दीजिए। नहीं, नाम वाला ये नहीं है, ठीक है, ठीक है, हम नाम उनके नहीं दिखाना चाहते हैं, लेकिन ये सभी बच्चे हरियाणा के हैं, छह बच्चे, और उन सभी का उसी बहादुरगढ़ में नंबर वन रैंक है।
यस यस अब सवाल ये उठता है, आपने टोटल कितने बच्चों को ग्रेस नंबर दिया?
ये भी शक पैदा कर रहा है।
ऑफिशियल नंबर वो कह रहे हैं पंद्रह सौ तिरसठ, तो सात सौ बीस नंबर पे भी ग्रेस है, सात सौ पंद्रह पे भी तो ग्रेस नंबर दिए होंगे, सात सौ दस पे भी दिए होंगे। और दूसरी बात, ये प्रावधान था कहां ग्रेस नंबर देने का? कभी नीट में प्रावधान नहीं था। आप कह रहे हैं हमने यूज कर लिया ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के दो हज़ार अठारह के फैसले को, वो फैसला क्लैट के एग्जाम का है जो ऑनलाइन होता है। ऑनलाइन के अंदर आप पता लगा सकते हो बच्चे का समय का नुकसान कब हुआ, कब सर्वर गया, कब नहीं था। ये एग्जाम ऑफलाइन है नीट का, आप कैसे पता लगाओगे कि समय का नुकसान हुआ है कि नहीं हुआ है?
ये, ये इस पर भी उनका जवाब है, वो जवाब भी पढ़ के सुना देते हैं। वैसे हम एक बार वो ग्राफिक्स दिखा दीजिए जिसमें हमने सवाल और जो जवाब दिया गया है वो दोनों ही दिखाया है। एनटीए की तरफ से जो जवाब इसमें दिया गया है उसमें उन्होंने कहा है कि हमने CCTV footage, the committee considered the Grievances representation on the basis of factual reports of functionaries and CCTV footages from concerned exam center. यानी जो लोग एग्जाम करा रहे थे, परीक्षा करा रहे थे और जो सीसीटीवी फुटेज वहां पर था उसके आधार पर हमने ये तय किया कि कौन लेट हुआ है, नहीं हुआ है और ग्रेस मार्क्स दिए।
ठीक है, अब अब इस पे ये बात है कि एनटीए का आप ब्रोशर पढ़ो, नीट के ब्रोशर में लिखा है कि हमारे सारे सेंटर्स के हर एक रूम में सीसीटीवी कैमरा है, हम उसकी लाइव फुटेज की लाइव व्यूइंग करते हैं अपने कंट्रोल रूम से ह्यूमन और एआई की मदद से।
आप बताइए,
मतलब एग्जाम होते वक्त आपको ये दिखा था। पांच मई को आपने शाम को एक प्रेस रिलीज किया जिसमें लिखा कि सवाई माधोपुर के सेंटर को छोड़ के किसी भी और सेंटर पे ना समय का नुकसान हुआ है और शांतिपूर्वक तरह से एग्जाम हुआ है। जब पांच मई को आप ये बात कह रहे थे लाइव सीसीटीवी फुटेज का देखने के बाद, एनटीए ने ये प्रेस रिलीज है पांच मई का।
ये किसने कहा है आपको? एनटीए ने कहा है। प्रेस रिलीज है, आपको प्रेस रिलीज निकाल लीजिएगा, ठीक है।
मैं
मैं भी अपनी रिसर्च टीम को कहती हूँ, क्योंकि देखिए ये मामला बहुत गंभीर है, ठीक है।
मैं मोबाइल लेके नहीं बैठा हूं, पर मैंने आज तक
मैं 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 इंश्योर करती हूँ, मेरी रिसर्च टीम ये कह रहे हैं कि इसी एनटीए की तरफ से, जो कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है, उसकी प्रेस रिलीज है कौन सी तारीख को?
पांच मई की
पांच मई को, जिस दिन परीक्षा हुआ था। हम आपको एक बार फिर से यह भी बता दें कि लगभग 24 लाख बच्चे रजिस्टर हुए थे इस परीक्षा के लिए। पांच मई को ये एग्जाम हुआ, पांच मई का प्रेस रिलीज निकालिए जरा एनटीए का, और उसके बाद सेंटर 4750 थे, परीक्षा में शामिल छात्र तैंतीस लाख तैंतीस हजार थे, तेईस लाख माफ कीजिएगा, twenty three lakh thirty three thousand.
तेईस लाख
Result चार जून को आता है और उसमें पास हुए तेरह लाख सोलह हजार बच्चे। और इनका कहना है कि पांच मई को ही ये बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह दिया गया था एनटीए की तरफ से, press note, प्रेस नोट, ठीक है, ठीक है, वेबसाइट का प्रेस नोट है उनका, और उसमें उन्होंने क्लेम किया कि सवाई माधोपुर छोड़ के हर जगह हमारा कहीं भी समय का नुकसान नहीं हुआ।
नहीं, ये उसका प्रेस note, press note जो होता है, जो वेबसाइट पे आता है। यस, समय का नुकसान नहीं हुआ है, शांतिपूर्वक एग्जाम हुआ है।
ठीक है पांडे, मुझे ये समझाइए कि सिक्स थर्टी तक वो बच्ची बता रही थी कि पहले हो जाता था, है ना, आपको एडमिशन मिल जाता था, इस बार कितने मार्क्स लाने तक पे ही एडमिशन हो पा रहा है?
सही बता रहे, सही बता रहे। स्टेट वाइज डिपेंड करता है, हर स्टेट की अपनी नंबर ऑफ सीट है और उस स्टेट में कितने बच्चे स्टेट कोटा से जाएंगे। तो जैसे दिल्ली की अगर मैं देखूं तो दिल्ली में इस बार 650 पे भी नहीं मिल पाएगा। और पहले की मैं बात करूं तो दिल्ली के अंदर 630, 640 एक सेफ स्कोर था, 620 भी एक सेफ स्कोर था। जो बच्चे बात बोले थे एकदम सही बोले थे, 640 नंबर पे जो बात बताई एकदम सही। तो 640 पे 2001 में रैंक बनी 6000, अगले साल 7000, अगले साल 10000। इन्होंने बोला 20% बच्चे बढ़े हैं तो रैंक 6000 से 7000 से 10000, अगले साल इन्होंने बोला 20% बच्चे बढ़े हैं तो रैंक कितनी बढ़ेगी, 20%, 40%, 50%, 10,000 से हो जाएगी 20,000, रैंक कितनी आई 40,000। तो ये तीन गुना रैंक, चार गुना रैंक कैसे बढ़ रही है यहाँ पे? तो जो आंसर वो दे रहे हैं ना कि एवरेज स्कोर बढ़ रहा है, तो एवरेज स्कोर तो बहुत नीचे है, सिलेक्शन तो ऊपर हो रहा है। यहां देखा जाए ना कि यहां कितना जंप हुआ है, तो यहां चार गुना जंप हुआ है रैंक का। 640 पे 10,000 रैंक ऑल इंडिया रैंक पे कोई भी अच्छा गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता, अब 40,000 रैंक पे गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज नहीं मिलेगा। सबसे बड़ा मुद्दा ये कट ऑफ इतना ऊपर क्यों गया, जिसके दो कारण हो सकते हैं।
मैं एक एकदम लेमैन की तरह एक काउंटर क्वेश्चन आपसे पूछ रही हूँ, मुझे जवाब दीजिए।
बिल्कुल बिल्कुल
एक वक्त था जब डीयू में अस्सी पचासी परसेंट मार्क्स पर भी एडमिशन होते थे।
ठीक है,
और एक वो वक्त भी आया जब 98 परसेंट लाने वालों को भी नहीं होता है, क्योंकि 99.2 कुछ सब्जेक्ट्स में कट ऑफ हो जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल सही है। तो क्या वो एक ही साल था जिसमें 85 से 99 पे गया? क्या वो समय के साथ नहीं होना चाहिए था? या क्या तीन गुना जंप एक ही साल में हो जाएगी? और ये उसी साल होती है जिस साल आपने ग्रेस नंबर दिया और किसी को बताया नहीं। जब पास में आपने कभी ग्रेस नंबर नहीं दिया था, जब हमने सवाल पूछा सात सौ उन्नीस तब आप कहते हैं हाँ सात सौ उन्नीस ग्रेस से है, और ये नहीं बताते सात सौ बीस ग्रेस से। जब हम सवाल पूछते हैं सात सौ बीस ग्रेस से तो आप बोलते हैं हाँ सात सौ बीस ग्रेस से। क्या ये उसी साल होना था जिस साल पटना पुलिस में एक एफ आई आर दर्ज है जिसमें पेपर लीक की पूरी कहानी लिखी हुई है कि कैसे उन्होंने एक डस्टर को रोका, कैसे तीन लोग मिले, कैसे एडमिट कार्ड मिला, कैसे जाके बच्चे को रोका, उसने बोला कि हाँ पेपर लीक था, हमारा शत प्रतिशत पेपर मैच करा। सारी पॉसिबिलिटीज क्या एक ही साल एक साथ होने वाली है?
ठीक है।